Who should rule is the question for Aristotle and it was a question for Plato as well. ये क्वेश्चन जो है ना हर जो फिलोसफर है पॉलिटिकल थिंकर है या फिर western political thinker more precisely उन्होंने डिफरेंट तरीके से जो है ना आंसर किया है लोगों को, ठीक है? अपनी जो बुक्स उन्होंने लिखी हैं डिफरेंट तरीके से हमें बताया कि who should rule ठीक है? अब पर्टिकुलरली हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे Aristotle के बारे में कि Aristotle ने क्या बताया कि जनाब who should rule the rule a state. देखें Aristotle चूँकि डिसाइपल थे Plato के और उन्होंने जो एकेडमी ज्वाइन किया था उनका इंस्टीट्यूट उनसे वहाँ से उन्होंने Plato की फ़िलासफ़ी के बारे में बहुत ज़्यादा कीनली जो है ना वो क्लोजली देखा था और सीखा था इन्होंने उनसे बहुत कुछ। Plato का तो हमारे सामने जो है ना वो एक एक्चुअल कॉन्सेप्ट जो है वो आइडियल स्टेट का है, एक परफेक्ट रूलर का है जिसको वो फ़िलासफ़र किंग के नाम से याद करते हैं, ठीक है। तो ये Aristotle जो हैं Plato के साथ किस किस पॉइंट्स पर एग्री करते हैं on the in the context of ruler, किस पॉइंट पर डिसएग्री करते हैं, ये भी हमारा जो है ना इस वीडियो में टॉपिक ऑफ कंसर्न होगा, क्योंकि ruler according to Plato philosopher king था, ठीक है। जो जो इन्होंने एक एजुकेशन सिस्टम बनाया था उस उस एजुकेशन सिस्टम के ज़रिए पचास साल तक एजुकेट किया था लोगों को और फिर उसके रिगरस जो है ना एजुकेशन देने के बाद उनके उनको एक आउटकम मिला था, एक प्रोलिफिक रिजल्ट्स मिले थे in the form of philosopher king, जिनको उन्होंने रूलर बना दिया था और एब्सोल्यूट पावर्स जो है ना इन्होंने रूलर को दे दी थी, एक परफेक्ट इंसान इनको बना दिया था। अब ये Plato कहते हैं कि ये जो रूलर होंगे ये परफेक्ट होंगे, क्यों? क्योंकि हम आइडियल स्टेट और परफेक्ट स्टेट बना रहे हैं और इन स्टेट्स के लिए वर्चुअस जो है ना वो रूलर चाहिए, परफेक्ट रूलर चाहिए। इस पॉइंट पे Aristotle इनसे डिसएग्री करते हैं। Aristotle कहते हैं कि जनाब ये तो एक इम्प्रैक्टिकल बात है, हर इंसान में जो है ना इनपरफेक्शन होती हैं, आ, कोई भी इंसान परफेक्ट नहीं हो सकता, ये आपकी फ़िलासफ़ी ही गलत है Plato साहब, आप मेरे उस्ताद ज़रूर है लेकिन आपसे मैं इस पॉइंट पे डिसएग्री करता हूँ और मैं अपने आइडियाज़ पे कंप्रोमाइज़ नहीं कर सकता। Aristotle जो है ना वो आ, कहते हैं कि जनाब ये इम्प्रैक्टिकल बात है, इम्परफेक्शन हर इंसान में होती हैं। ये भी सही कह रहे हैं, क्यों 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 देखें हर हर वक्त जो है ना वो इंसान की इंटेंशन सेम नहीं रहती हैं। Aristotle कहते हैं किसी एक पॉइंट पर आ सक हो आकर हो सकता है कि ये अपना जो है ना वो विजडम यूज़ ना करें, नॉलेज यूज़ ना करें, ठीक है। जिस पॉइंट पर ये Plato के साथ एग्री करते हैं वो ये है कि Plato कहते हैं कि ruler should be a virtuous person, virtuous elite होना चाहिए, ठीक है। तो वर्चुअस को वो फिर फर्दर डिफाइन करते हैं, वर्चुअस वो हैं जो प्रूडेंट हैं, वाइज हैं, जिनके पास नॉलेज है, Plato डिफाइन करते हैं। ये इस पॉइंट पर Aristotle एग्री करते हैं और इन, इन वो कहते हैं कि I don't have any disputes on this point, आप ये बिल्कुल सही कह रहे हैं कि रूलर्स को जो है ना वो वर्चुअस होना चाहिए, लेकिन how to discover a virtuous ruler ruler ये फिर Aristotle जो है ना नेक्स्ट सवाल करते हैं कि डिस्कवर कैसे करना चाहिए, लेकिन आप पहले ये बताएं, डिस्कवर तो कर लेंगे, वर्चू है क्या? अकॉर्डिंग टू Plato हमने वर्चू देख लिया कि एक वाइज पर्सन को जो है ना वर्चुअस पर्सन कहेंगे। Aristotle कहते हैं कि ठीक है, being good to everyone may be virtue, ठीक है, having knowledge, gaining knowledge और having wisdom may be virtue, I agree.
इक्वली हर इंसान को ट्रीट करना is can be can also be a virtue. अब ये कहते हैं कि अब अब देख लें जो है ना कुछ सेट ऑफ कंडीशन ये सामने रखते हैं। अगर वोटिंग राइट्स हम किसी को दे देते हैं तो वोटिंग राइट्स का क्राइटेरिया क्या होगा? क्या हम बाय बर्थ सबको जो है ना वो बोलेंगे कि आप सब सिटीजन्स हैं और सबको जो है ना वोटिंग राइट्स हैं, सब जो है ना वो वोट दे सकते हैं, ठीक है। क्या हम एजुकेशन की बेस पर जो है ना वोटिंग राइट्स जो है ना वो दे रहे होंगे लोगों को? क्या हम प्रॉपर्टी की बेस पर दे रहे होंगे जिनके पास सबसे ज़्यादा प्रॉपर्टी है सिर्फ उनको वोट देने का राइट है? तो ये सवाल करते हैं Aristotle. अगर आप इस किसी एक पॉइंट पर एग्री करते हैं, कुछ लोग कहते हैं, कुछ इनमें से जो है ना कुछ कहते हैं, अब इन्होंने क्योंकि 150 प्लस को स्टेट्स को पढ़ा हुआ था Aristotle ने, ये कहते हैं कि कुछ स्टेट्स ऐसी हैं जो कि voting rights on the basis of property देती हैं, जिनके पास दौलत होगी, जिनके पास प्रॉपर्टी होगी, वही सिर्फ वोट दे सकेंगे। जिनके कुछ ऐसी स्टेट्स हैं जिनके पास बाय बर्थ वोटिंग राइट्स होते हैं, कुछ ऐसी स्टेट्स हैं जिनके पास on the basis of education जो है ना वो वोटिंग राइट्स दे रहे होते हैं, ठीक है। उसके बाद एक नेक्स्ट सवाल करते हैं। अब हम आगे आ, आगे आ रहे हैं कि who should rule, ठीक है। अब हम जो है ना अपने जवाब की बेसिस बना रहे हैं कि किस तरह से जो है ना Aristotle ने एक इस पॉइंट तक पहुंचा है कि who should rule, ठीक है। उसके बाद ये कहते हैं कि पॉलिटिकल पावर किसको देनी चाहिए जनाब, ठीक है। अब political power according to Plato किसको दे दी उन्होंने? उन्होंने फिलासफर रूलर को दे दी, ठीक है, फिलासफर किंग को दे दी। फिलासफर किंग इन्होंने एक एजुकेशन सिस्टम के ज़रिए जो है ना वो बनाया था। ये कहते हैं कि जनाब अगर आप political power according to the demands of people देंगे तो वो एक डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट हो जाएगी, वो भी ठीक है, ठीक है, उस उसका क्लेम भी ठीक है। अगर लोग ये कहते हैं कि मेजॉरिटी ऑफ द विल को, ये कहते हैं कि जनाब अगर आप ये कहते हैं कि पॉलिटिकल पावर उनको दे दी जाए जिनके पास प्रॉपर्टी है, जिनके पास ज़्यादा वेल्थ है, तो ये भी जो है ना जो इस क्लेम को भी जो है ना डिनाई नहीं किया सकता, क्योंकि उस वक्त स्टेट ऐसी थी जिनके पास जो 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 पॉलिटिकल एलीट्स थे उनके पास ज़्यादा प्रॉपर्टी थी, ठीक है, इस क्लेम को भी आप डिनाई नहीं कर सकते हैं। अब कुछ लोग ये कहते हैं कि जो है ना political power should always be equally distributed, ठीक है, इक्वली शेयर की जाए लोगों के दरमियान पॉलिटिकल पावर। ये एक जो आज मॉडर्न डेमोक्रेसी आजकल की हम इसमें देखते हैं, रिप्रेजेंटेटिव रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी में देखते हैं, ये भी ठीक है। Aristotle कहते हैं कि सबके क्लेम ठीक हैं, लेकिन आप ये भी देख लें कि जो डिस्ट्रीब्यूटिव जो जस्टिस है, concept of distributive justice of Aristotle, वो हमने जो प्रीवियस क्लास में डिस्कस किया था, according to that concept of justice, वो कहते हैं कि देखें अगर आप ये कहते हैं कि इक्वल जो है ना वो शेयर दिया जाए पावर में पावर में तो ये भी जो है ना वो एक तरह से इनजस्टिस होगा अकॉर्डिंग टू Aristotle. क्यों क्यों? क्योंकि हर इंसान की डिफरेंट कैपेसिटी होती है, ठीक है, वो डिफरेंटली कंट्रीब्यूट कर रहा होता है स्टेट्स को, तो हम रिवार्ड्स और पनिशमेंट्स अकॉर्डिंग टू कंट्रीब्यूशंस दें तो ये बेहतर जो है ना वो जस्टिस का एक क्राइटेरिया होगा, ठीक है। तो ये किसी क्लेम को डिनाई नहीं करते हैं, वो ये कहते हैं कि मैं पॉलिटिकल पावर का जो क्राइटेरिया है वो कहीं भी डिनाई नहीं करता हूँ किसी से भी। देखें हमारे पास बहुत ज़्यादा क्लेम्स हैं, ठीक है, और हमारे पास वोटिंग राइट्स का जो है ना क्राइटेरिया भी बहुत ज़्यादा है, किसी क्लेम को वो डिनाई नहीं कर रहे हैं। आखिर में वो सबके जो है ना आइडियाज़ सुनते हैं, सबको जो है ना वो आइडियाज़ देखते हैं, पूरी स्टेट्स को पढ़ते हैं, वो फिर अपना जो है ना वो एक कंक्लूजन बताते हैं कि जनाब देखें नंबर्स की गेम है, ठीक है, नंबर्स की भी गेम है, क्वालिटी भी की भी गेम है, इसमें क्वांटिटी की भी गेम है, ठीक है, रूलर्स एक रूलर एक भी हो सकता है, एक से ज़्यादा भी हो सकता है, ठीक है। तो वो कहते हैं कि जनाब देखें किसी भी सिंगल क्लास का क्लेम जो है ना वो डिनाई नहीं किया जा सकता, किसी भी जो मैंने आपको डिफरेंट जो है ना वो आइडियाज़ बताएं इसमें से किसी भी आइडिया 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 को हम अंडरमाइन नहीं कर सकते हैं। तो आप ये देखें कि रूल ऑफ लॉ होना चाहिए, ठीक है, जनरल, अब लॉ को ये डिफ़ाइन करते हैं कि एक जनरल रूल्स होने चाहिए, ठीक है, जिसको ये रेफ सेफिज्मा का नाम देते हैं, जो लेजिस्लेशन के थ्रू बनेंगे, ठीक है। तो एक्चुअली जो अकॉर्डिंग टू Aristotle है वो ये आ, कहते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशंस बनने चाहिए और according to those provisions of constitutions जो रूलर्स होंगे वो इलेक्ट किए जाएंगे या सिलेक्ट किए जाएंगे, फिर वो जो है ना वो रूल करेंगे, ठीक है। तो इन्होंने जो है ना वो डिफरेंट आइडियाज़ को देख के फिर हमें जो है ना कंक्लूड करके बताया कि कौन रूलर होना चाहिए। Thank you, अल्लाह हाफिज़।